हेलो फ्रेंड्स, आरवी इंस्टेंट घरेलू नुस्खे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि लीवर की सूजन को घरेलू तरीके से कैसे ठीक करें। शरीर को सुचारू रूप से काम करने में प्रत्येक छोटे बड़े अंगों की अहम भूमिका होती है। इन अंगों का क्रियाशील बने रहना ही अच्छे स्वास्थ्य की निशानी है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि लीवर में यदि सूजन हो जाए तो तुरंत सचेत हो जाएं और उपचार करें। इसके लिए बिल्कुल भी लापरवाही न करें। थोड़ा सा सामर्थ्य जुटाने से तथा प्रयत्न करने से इस खतरनाक रोग पर काबू पाया जा सकता है। आइए अब जानते हैं लीवर में सूजन होने पर क्या-क्या लक्षण होते हैं। नंबर वन, खाया पिया पचता नहीं है, यह शुरुआती लक्षण है। नंबर दो, उल्टी करने को मन करता है मगर ठीक से उल्टी आती नहीं है। नंबर तीन, शरीर में सुस्ती आने लगती है तथा हर समय उबकाई सी महसूस होती है। नंबर चार, भूख कम लगती है, कुछ भी खाने को मन नहीं करता। नंबर पाँच, शरीर का वजन टूटने लगता है। नंबर छः, पेट में मीठा मीठा दर्द बना रहता है। नंबर सात, हल्का हल्का बुखार रहता है। नंबर आठ, चेहरे का रंग पीला पड़ने लगता है। नंबर नौ, व्यक्ति थका थका रहता है तथा मानसिक कार्य करने में कठिनाई अनुभव करता है। नंबर दस, पेट फूला फूला रहता है जैसे अंदर हवा भरी हो। फ्रेंड्स, आइए अब जानते हैं लीवर में सूजन होने के कारण। कारण नंबर वन, जो व्यक्ति अक्सर शराब पीते हैं तथा शराब के बुरी तरह से आदी हो जाते हैं तो उसे यह रोग हो जाता है। नंबर दो, किसी प्रकार का संक्रमण हो जाना तथा उसका ठीक समय पर उपचार न कर सकना भी इस रोग का कारण बनता है। नंबर तीन, कोई भी शारीरिक रोग अधिक समय तक रहे तथा शरीर को निरंतर क्षति पहुंचाता रहे, लीवर की सूजन का कारण बनता है। नंबर चार, भोजन में पौष्टिक तत्वों की कमी रहने से तथा शरीर की शक्ति को लगातार हरास होने से यह रोग होता है। आइए अब मैं आपको आज एक सरल घरेलू नुस्खा बताऊंगी जिसका प्रयोग करके आप अपने लीवर की सूजन से बहुत जल्द निजात पा सकेंगे। यदि 20-25 दिन लगातार करने के बाद भी समस्या बनी हुई है तो आप डॉक्टर से सलाह लें। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं यह नुस्खा आपको कैसे बनाना है। एक अच्छे किस्म के कागजी नींबू के चार टुकड़े करके उसके बीज निकाल लें। अब आप काली मिर्च का चूर्ण, काला नमक, सौंठ का चूर्ण, बारीक मिश्री लेकर एक एक चीज़ एक एक टुकड़े में भरें। अब नींबू के इन चारों टुकड़ों को छः सात घंटे के लिए एक कंटेनर में रख दें। फिर नींबू के चारों टुकड़ों को तवे पर रखकर धीमी आंच दें। कुछ देर बाद ठंडा होने पर एक एक टुकड़े को बड़े आराम से चूसते रहें। यह एक अच्छा सरल घरेलू इलाज है। इस प्रकार का तैयार नींबू दिन में दो बार लें। सात दिनों के बाद परिणाम आने लगेगा। 21 दिन लगातार लेने से रोग जड़ से ख़त्म हो जाएगा। इस उपचार को आप एक दिन भी न छोड़ें, एक ही समय चुनें, आपको ज़रूर लाभ मिलेगा। यह बहुत ही कारगर घरेलू इलाज है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा और जानकारीपूर्ण लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। Friends, thanks for watching my video. Bye bye, take care.